Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे क्या करें, ये एक परेशानी है, कब जाएं, ये पता नहीं है, कहाँ जाएं, ये तय नहीं है, कैसे इंग्लिश सीखें, ये आसान है। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले सेंटेंस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन वर्ड आता है, जैसे कि what, when, where, how, who. इसके बाद टू आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इसके बाद इज आता है और लास्ट में नाउन या फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म। इन दोनों में से कोई एक आता है सेंटेंस के अकॉर्डिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। क्या करें, ये एक परेशानी है, या फिर क्या करना है, ये एक परेशानी है। What to do is a problem. What to do is a problem. यहाँ पर what to do it is a problem नहीं बोले, ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। कब जाएं ये पता नहीं है, या फिर कब जाना है ये पता नहीं है। When to go is not known. When to go is not known. यहाँ पर देखिए नोन वर्ब की थर्ड फॉर्म है। कहाँ जाएं ये तय नहीं है। Where to go is not decided. Where to go is not decided. कैसे इंग्लिश सीखें ये आसान है। How to learn English is easy. How to learn English is easy. क्यों रुकें ये पता नहीं है। Why to stay is not known. Why to stay is not known. कब लौटें ये पक्का नहीं है। When to return is unsure. When to return is unsure. कैसे खाना बनाएं ये मुश्किल नहीं है। How to cook is not difficult. How to cook is not difficult. अब एक सेंटेंस आपके लिए, क्या कहें ये पता नहीं है, या फिर क्या कहना है ये पता नहीं है। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।